Friends, R P publishing house में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी से टाइप ऑफ Audiogram के बारे में चर्चा करूंगा। इससे पहले हम लोगों ने Audiogram, Audiogram Interpretation और Audiogram में प्रयोग किए जाने वाले सिंबल्स के बारे में हम लोगों ने सीखा था। उसी क्रम में मैं आप सभी से यह चर्चा करने वाला हूं कि जब हम लोग किसी व्यक्ति का श्रवण का मूल्यांकन करते हैं और मूल्यांकन के समय जो हम लोग Audiogram की प्लॉटिंग करते हैं प्योर टोन ऑडियोमेट्री के समय, उस समय हमें किस प्रकार के Audiogram देखने को मिलते हैं। तो इससे पहले मैं आप सभी को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि Audiogram दो प्रकार के होते हैं। एक तो अनएडेड Audiogram होता है, दूसरा एडेड Audiogram होता है। जब कोई व्यक्ति हमारे पास सुनने की समस्या लेकर आता है कि मुझे सुनाई देने में तकलीफ़ है, सुनाई देने में समस्या है, उस समय जब हम किसी व्यक्ति के श्रवण का मूल्यांकन करते हैं या आकलन करते हैं, वह Audiogram जब प्लॉट किया जाता है, उसके अलग-अलग फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी के रिस्पांस को जब हम लोग एक ग्राफ के रूप में प्रेजेंट करते हैं, उसे हम लोग अनएडेड Audiogram कहते हैं, क्योंकि प्योर टोन ऑडियोमेट्री में इस तरीके की चीज़ जो होता है। लेकिन जब कोई सी व्यक्ति को जब हम लोग अनएडेड Audiogram हमने प्लॉटिंग किया या हमने उसकी सुनने की समस्या का आकलन किया और आकलन करने के बाद जब हमें यह ज्ञात होता है कि व्यक्ति को या बालक को सुनने में समस्या है, तो समस्या है और किस प्रकार की समस्या है, समस्या का लेवल क्या है, इससे पहले हम लोग चर्चा कर चुके हैं। तो उस लेवल के अनुसार अब उससे असिस्टेड डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है और वो असिस्टेड डिवाइसेस को हम लोग श्रवण यंत्र के रूप में जानते हैं। तो जब हमें उसे श्रवण यंत्र देना होता है तब हमें एडेड Audiogram की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि मार्केट में आपको अलग-अलग प्रकार के कंपनी जो है श्रवण यंत्र बनाती है और अलग-अलग दोष के अनुसार या सुनने की तीव्रता के अनुसार वो कंपनी असिस्टेड डिवाइसेस या श्रवण यंत्र का निर्माण करती है। अब यहाँ सवाल ये है कि अब किस व्यक्ति को कौन सा श्रवण यंत्र अच्छा काम करेगा, इसको हम कैसे जानेंगे? तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि उस व्यक्ति को अलग-अलग कंपनी की अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की श्रवण यंत्र हम लोग लगाते हैं और लगाने के बाद हम उसके रिस्पॉन्सेस को जो है आकलन या मूल्यांकन करते हैं। तो जब उसके रिस्पॉन्सेस को हम लोग मूल्यांकन करते हैं तो यहाँ भी हम लोगों को एक Audiogram जो है प्लॉट करने की ज़रूरत होती है। और वो जो Audiogram हम लोग प्लॉट करते हैं, इस पे भी मैं विस्तार से आप लोगों को के सामने वीडियो लेकर आऊँगा कि किस तरीके से वो हम लोग एडेड Audiogram को प्लॉट करते हैं। और उसका हो सकता है कि जो Audiogram है वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप्स के भी हो सकता है, तो इस पे हम लोग चर्चा करेंगे आगे, मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अभी सवाल ये है कि ये जानना है कि अनएडेड Audiogram या आपका एडेड Audiogram क्या है। तो ये दो तरीके से आपके जो Audiogram की प्लॉटिंग होती है। अब हम यहाँ जो है अनएडेड Audiogram में किस प्रकार के जब हम लोग किसी व्यक्ति की श्रवण का मूल्यांकन करते हैं तो वहाँ पर श्रवण दोष कैसे देखने को मिलता है। तो यहाँ पर सबसे पहला आप जो देख सकते हैं कि एक होता है फ्लैट Audiogram. अब ये फ्लैट Audiogram कैसा होता है, तो इसमें जो फ्रीक्वेंसी आप देख रहे हैं अलग-अलग फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर 250 है, 500 है, आपका 1 के है, 2 किलो है, 4 किलो है, 8 किलो हर्ट्स जो है, ये आपकी अलग-अलग फ्रीक्वेंसी है। अब इसी फ्रीक्वेंसी पर हम लोग इंटेंसिटी को के रिस्पांस को देखते हैं। जब हमने सपोज मान लीजिए हमने किसी व्यक्ति को जो है श्रवण का मूल्यांकन कर रहे हैं और हमने 250 फ्रीक्वेंसी का सिलेक्शन किया और उस पर हम उसके रिस्पांस को चेक करने लगे, तीव्रता को, इंटेंसिटी को, तो उसने 40 पे रिस्पांस किया। फिर वहीं जब हमने एक दूसरी फ्रीक्वेंसी सिलेक्ट किया 500 की, तो उस पर भी उसने 40 ही रिस्पांस किया। जब हम आपका वन किलो हाँ वन किलो हर्ट्स की अगर हमने फ्रीक्वेंसी लिया और उस पर हमने जब इंटेंसिटी उसके रिस्पांस को हमने जब आकलन किया तो उस पर भी 40 मतलब रिस्पांस आप उसने दिया। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि सभी फ्रीक्वेंसियों पर उसकी इंटेंसिटी 40-40 ही आ रहा है और जब हम उसको मिलाएंगे तो एक आपका वो समतल जैसे ग्राफ यहाँ पर बन जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये आपका जो है यहाँ पे राइट ईयर का उसने जो है यहाँ आकलन किया गया है और इस तरीके से उसके रिस्पॉन्सेस देखने को मिल रहे हैं। पाँच डीबी का डिफरेंसेस है और कुछ पे पाँच डीबी का डिफरेंसेस है, कुछ पे डिफरेंसेस नहीं है। तो इस तरीके से ये ग्राफ आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर एक फ्लैट टाइप का जो रिस्पॉन्सेस उसको देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार के जब आप Audiogram प्लॉट कर रहे होंगे तो इसे हम फ्लैट जो है Audiogram कह सकते हैं। लेकिन यहाँ भी आपका जो है डिग्री ऑफ hearingloss यहाँ पर मालूम चलेगा। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो मालूम चल जाएगा कि उसकी सुनने की जो तीव्रता है, डिग्री ऑफ hearingloss कितना है। तो इस तरीके के जो आपको ग्राफ दिखेगा इसको हम लोग फ्लैट Audiogram कहेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि ये आप सभी को समझ में आया होगा। दूसरा अगर हम लोग Audiogram की बात करें, यहाँ एक दूसरा Audiogram है। अब ये आपकी राइजिंग Audiogram है। अब राइजिंग Audiogram में आप देख सकते हैं ग्राफ में ये आपका लेफ्ट ईयर का है। हम लोगों ने अभी इसके पहले जो फ्लैट Audiogram देखा था वो राइट ईयर का था, क्योंकि उसमें सिंबल गोला था और रेड कलर से था। और इसके पहले हम लोगों ने सिंबल्स के बारे में चर्चा किए थे कि आप कैसे यह पहचान कर पाएंगे कि जो आपका Audiogram है वो किस कान का है और उसमें कितना उसकी फ्रीक्वेंसी का लॉस है। तो अब यहाँ पर एक Audiogram है, ये आपका राइजिंग Audiogram है। और राइजिंग Audiogram में होता क्या है कि जो लो फ्रीक्वेंसी होती है उस पर उसकी जो लॉस है वो ज़्यादा होता है और आपका हाई फ्रीक्वेंसी पर उसके रिस्पॉन्स कम होता है, मतलब उसकी दोष कम होता है। और आप देखेंगे कि इस तरीके से एक ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देख भी सकते हैं कि ये 250 पर उसके रिस्पॉन्सेस यहाँ 50 आपका है, उसके बाद 50 पे देखिए, 500 पे देखिए तो यहाँ पर आपका 40 है। अगर 1 पे देखिए तो यहाँ पे आपका 30 है, अगर आप 2 पे देखें तो 20 है। इस तरीके से 10 डीबी का जो है आप देखेंगे कि रिस्पॉन्स में जो है दो फ्रीक्वेंसी में डिफरेंसेस आ रहा है, अंतर आ रहा है। मतलब कि लोअर फ्रीक्वेंसी पर उसका hearingloss है, उसको ऊंचा सुनाई दे रहा है, लेकिन हाई फ्रीक्वेंसी पर वो बेहतर सुन रहा है, अच्छा सुन रहा है। तो इस तरीके से एक ग्राफ आ जाता है जिसको हम लोग राइजिंग जो है Audiogram कहते हैं। और यहाँ भी आपको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ भी आपको डिग्री ऑफ hearingloss मालूम चलेगा। लेकिन इस तरीके के ग्राफ आपको दिख रहा है तो आप इस ग्राफ को जो है आप राइजिंग Audiogram कह सकते हैं, जिसमें आपकी लो फ्रीक्वेंसी पर रिस्पॉन्स जो है आपका, या कह सकते हैं कि लो फ्रीक्वेंसी पर दोष होता है और हाई फ्रीक्वेंसी पर उसका सुनना बेहतर होता है। तो इस तरीके के ग्राफ को हम लोग आप जो है राइजिंग कहते हैं। और ज़्यादातर इस प्रकार के दोष जो है बाह्य और मध्य कान में किसी प्रकार के अगर डिजीज हो जाती है, बीमारी हो जाती है, उस कंडीशन में इस तरीके के जो है ग्राफ देखने को मिलता है। और जो आपकी फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी यहाँ तो आप देख सकते हैं कि टू और 500 के बीच में या 500 से 1000 के बीच में या 1 से 2000 के बीच में 10 डीबी का ही डिफरेंसेस है, लेकिन ये 20 तक हो सकता है, ये 20 तक भी होगा तभी भी आपको इस तरीके के ग्राफ आ जाएंगे। तो जनरली जो है आपका ये 20 तक ऐसे देखने को मिलता है। तो इस प्रकार के जो है आपके Audiogram को हम लोग राइजिंग Audiogram कहते हैं। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट Audiogram देखें तो यहाँ स्लोपिंग Audiogram है। अब स्लोपिंग Audiogram में आप देख, देख रहे हैं कि जस्ट जो आपका राइजिंग Audiogram था उसके अपोजिट है ये, मतलब कि राइजिंग में जो आपकी लो फ्रीक्वेंसी थी उस पर श्रवण दोष था, लेकिन हाई फ्रीक्वेंसी पे उसका सुनना सामान्य था। लेकिन यहाँ पर लो फ्रीक्वेंसी पर उसका सुनना सामान्य है और हाई फ्रीक्वेंसी पर उसका सुनना असामान्य है, मतलब कि सुनने में दोष है। और असामान्य और सामान्य का मतलब यहाँ इस बात से तात्पर्य है कि हम लोग डब्ल्यू एच ओ के अनुसार माइनस टेन से ट्वेंटी फाइव डी बी तक है तो हम लोग उसको सामान्य बोलते हैं, और ट्वेंटी फाइव डी बी से एबव है तो उसको हम असामान्य बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्राफ में, ये देख रहे हैं यहाँ पर आपका वन पे देख लीजिए, यहाँ पे आपका थर्टी दे रहा है, इसका मतलब यहाँ असामान्य है। यहाँ भी देखिए आपका यहाँ पे आपका फिफ्टी है, यहाँ असामान्य है, यहाँ भी सिक्सटी है, यहाँ सेवेंटी है, तो असामान्य है। और बाकी लो फ्रीक्वेंसी पे देखिए यहाँ पे टेन दिया हुआ है, बाकी ट्वेंटी है, तो इधर लो फ्रीक्वेंसी पर सामान्य है। तो इस तरीके से अगर ग्राफ आपको को देख, जब भी आप किसी व्यक्ति की सुनने का आकलन कर रहे हैं या उसका जांच कर रहे हैं, पीटीए टेस्ट कर रहे हैं, तो जब आप Audiogram प्लॉट कर रहे होंगे तो इस तरीके के अगर आपको ग्राफ में दिख रहा है तो इसको हम, हम लोग स्लोपिंग Audiogram कह सकते हैं। लेकिन इस स्लोपिंग Audiogram में भी आपको डिग्री ऑफ hearingloss बताना है, ऐसा नहीं कि ये बस स्लोपिंग Audiogram आपने कह दिया तो ये बात क्लियर हो गया कि हाँ इसे किस प्रकार का दोष है। तो ये स्लोपिंग Audiogram जो है आपको इस तरीके देखने को मिलता है। इसमें डिग्री ऑफ, आप hearingloss कैलकुलेट कर लेंगे, जो पीटीए निकालने का फार्मूला एवरेज है निकालने का, वो आप देख सकते हैं। और ये जो ग्राफ है, इस ग्राफ में के बारे में मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि ये ज़्यादातर जो प्रोग्रेसिव hearingloss वाले जो व्यक्ति होते हैं, मतलब आप ये कह सकते हैं कि उम्र के साथ जो बधिरता बढ़ती है या उम्र, उम्र के साथ सुनने की जो क्षमता बढ़ती जाती है, तो ऐसे लोगों में इस तरीके के जो है आपका Audiogram देखने को मिलता है। जैसे मान लीजिए जैसे जैसे उम्र बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे उनका सुनना प्रभावित हो जा रहा है, तो प्रोग्रेसिव hearingloss जिसको हम लोग बोलते हैं, तो उस कंडीशंस में ये चीज़ जो है देखने को मिलता है। और जनरली ये रिसर्च में जो है पाया गया है कि हर साल, हर दस साल में कि हर व्यक्ति का कुछ न कुछ सुनने की क्षमता में जो है प्रभावित होता है। लेकिन डिपेंड करता है कि अगर आपका सुनने की मतलब जीरो से टेन ऐसा माना गया है, अगर आपका जीरो से टेन अगर टेन डीबी अगर hearingloss हो रहा है तो स्वाभाविक है कि आप जैसे जैसे बीस तीस चालीस, अगर मान लीजिए दस डीबी आपका हर दस साल में श्रवण दोष प्रभावित हो रहा है तो दस साल में तो आपका नॉर्मल ही रहेगा, बीस साल में भी नॉर्मल रहेगा, लेकिन तीस साल में आपको माइल्ड hearingloss हो जाएगा। वहीं जब चालीस साल में जाएंगे तो फिर आपका मॉडरेट हो जाएगा, पचास में जाएंगे तो मॉडरेट ही सीवियर हो जाएगा। तो ये चीज़ें, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सब में जीरो से टेन डीबी ही hearingloss होगा। अगर मान लीजिए आपका दो डीबी सुनना प्रभावित हुआ तो आपको साठ सत्तर साल की उम्र तक भी जाएंगे, अस्सी की उम्र तक भी जाएंगे, तो आपको सुनने में ज़्यादा लॉस तकलीफ़ नहीं आएगी, आपका सुनना में ज़्यादा दोष नहीं होगा। दोष हो भी नहीं सकता है, क्योंकि अगर आप चालीस भी साल, अस्सी साल, साठ साल तक अगर आप सही तरीके से केयर करते हैं तो अगर आपका श्रवण दोष वन डीबी अगर होता है दस साल में, टू डीबी होता है, तो आपको सुनना प्रभावित नहीं होगा। तो ये चीज़ें हैं, ये प्रोग्रेसिव hearingloss में देखा जाता है, या उम्र के साथ जो लोग जो बधिरता जो होती है उनमें इस तरीके के Audiogram देखने को मिलते हैं। उसके बाद हम लोग बात करें नेक्स्ट Audiogram की बात करें तो यहाँ पर एक दिया है आपका स्टीपली स्लोपिंग Audiogram. अब ये जो आपका Audiogram है इसमें बस अंतर क्या होता है कि ये जो स्लोपिंग Audiogram है इसमें आप देख रहे हैं कि मैंने बताया था कि ट्वेंटी डीबी तक डिफरेंसेस हो सकता है, जब जबकि यहाँ पे दस दस डीबी का हर फ्रीक्वेंसी में अंतर दिखाया गया है। लेकिन यही अंतर हमने बताया था कि बीस डीबी तक ये देखने को मिलता है इन ऑडियोग्रामों में डिफरेंसेस, जो दो फ्रीक्वेंसी के बीच में बीस डीबी तक देख, देखने को मिलता है। लेकिन यही डिफरेंसेस फोर्टी डीबी का अगर हो जाता है तो उस कंडीशन में हम लोग स्टीपली स्लोपिंग Audiogram हम लोग कहते हैं। और ये जो है इस तरीके के जो दोष हैं या जो है आप अलग अलग प्रकार के जो मेडिसिन्स हैं जो हियरिंग को प्रभावित करते हैं, वो मेडिसिन्स के वजह से जो है इस तरीके के जो दो फ्रीक्वेंसी के बीच में ज़्यादा अंतर देखने को मिलता है रिस्पॉन्सेस को, तो उसको हम लोग स्टीपली जो है आपका स्लोपिंग Audiogram कहते हैं। अब यहाँ पर एक और जो आपका hearingloss है वह है कुकी बीट hearingloss. यहाँ पे थोड़ा सा ये, या हम लोग यू शेप उसको hearingloss कहते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ये मिस्टेक है। तो यू शेप जो आपका श्रवण दोष है या आपका कुकी बीट जो है hearingloss है, इसमें होता क्या है कि यहाँ यू शेप का होता है। अब जैसे कि मैं एक Audiogram में आपको यहाँ दिखा बता सकता हूँ, जैसे कि ये Audiogram है, सिंपली आप ये इस Audiogram को समझिए, जैसे कि इस तरीके के शेप बन गया, मतलब कि हाई फ्रीक्वेंसी की तरफ भी उसका नॉर्मल दिख रहा है और लो फ्रीक्वेंसी की तरफ दिख रहा है, और बीच की जो फ्रीक्वेंसी है उसमें जो है श्रवण दोष जो है आपका ज़्यादा या उसके रिस्पॉन्सेस को दिख रहा है। तो इस तरीके के जब शेप बनेगा, यू शेप ऐसे बनेगा, तो इसको हम लोग आप जो है यू शेप जो है हियरिंग आपका कहते हैं कि Audiogram उसको कह सकते हैं। तो ये एक चीज़ होता है। उसके बाद आपका यहाँ पे कॉर्नर Audiogram जो दिया हुआ है, अब जो कॉर्नर Audiogram है इसमें हम लोग देख सकते हैं, यहाँ एक Audiogram है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो रिस्पॉन्सेस है वो रिस्पॉन्सेस मान लीजिए यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ वन टू फाइव पर रिस्पॉन्स दे दिया, उसके बाद फाइव पर रिस्पॉन्स दिया, वन पे दिया, लेकिन बाकी के फ्रीक्वेंसियों पर रिस्पॉन्स नहीं दिया, नो रिस्पॉन्स रहा, यहाँ भी नो रिस्पॉन्स रहा, यहाँ भी नो रिस्पॉन्स रहा। तो इस तरीके के जो Audiogram आएगा उसको हम लोग कॉर्नर Audiogram बोलेंगे, ठीक। और इस तरीके के जो है ऐसा देखा जाता है कि जो कॉर्नर Audiogram है, जो मेनिनजाइटिस का जो बीमारी होता है उसमें ये देखने को, या मस्तिष्क जो ज्वर है उस कंडीशन में श्रवण दोष जो होता है ये देखने को मिलता है, तो जिसको हम लोग कॉर्नर Audiogram बोलते हैं, ठीक। वो बाकी के हाई फ्रीक्वेंसी पर रिस्पॉन्स नहीं है, या हो सकता है कि इधर आपके लो फ्रीक्वेंसी पर रिस्पॉन्स दे रहा, हाई फ्रीक्वेंसी पर नहीं दे रहा। ये ऐसा भी हो सकता है कि हाई पे आपका यहाँ रिस्पॉन्स दे दिया, यहाँ दे दिया, यहाँ दे दिया, और इधर लो फ्रीक्वेंसी पर रिस्पॉन्स नो रहा उसका। तो ये कंडीशन भी एक कॉर्नर की तरफ आपका ये Audiogram प्लॉट हो गया। तो इस तरीके के Audiogram को हम लोग कॉर्नर Audiogram कहते हैं। उसके बाद ये जो आपका टू के नोच और फोर के नोच जो Audiogram होता है, जो जिसको हम लोग नोच्ड Audiogram बोलते हैं, और यहाँ पे ये फोर के नोच यहाँ पे दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि ये रिस्पॉन्सेस इस तरीके से आ रहा है। इधर इसका सामान्य है, लेकिन जो उसकी लॉस है वो आपके फोर किलो हर्ट्स पे ही उसको लॉस है। तो इस तरीके से आपको हम लोग इसको फोर के नोच आपका hearingloss बोलेंगे। और ये ज़्यादातर जो नॉइज इन्वायरमेंट में रहते हैं, या मान लो कोई फैक्ट्री या कंपनी में काम कर रहा है जहाँ पर मशीन जो एक ही फ्रीक्वेंसी पे पूरा वो साउंड को प्रोड्यूस कर रही है और वो घंटों घंटों आठ आठ घंटे वो काम कर रहा है, तो वो जो है इस तरीके के कंडीशन में उसको जो है एक ही फ्रीक्वेंसी पर वो इस तरीके के ग्राफ देखने को मिलता है। और ज़्यादातर नॉइजी वाला एरिया में या इस तरीके के काम करने वाले लोगों में इस तरीके के दोष मिलता है। यहीं अगर दोष जो है आपके टू पे आ जाए, यहाँ तक सामान्य है वो उसका आपका यहाँ तक वो सामान्य है, और ये ग्राफ यहाँ आ गया और ऐसे करके और फिर ये ऐसे हो गया, तो इस कंडीशंस में इसको हम लोग टू के नोच बोलेंगे, क्योंकि ये जो आपका टू किलो हर्ट्स की जो फ्रीक्वेंसी है उस पर उसके जो दोष है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से ही आपके ये टू के नोच hearingloss हम लोग बोलते हैं, Audiogram में इस तरीके के देखने को मिलता है। तो मैं आशा करता हूं कि मेरे द्वारा बनाया गया वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा, काफ़ी इंफॉर्मेटिव होगा। और मैं ये भी चाहता हूं कि आपके द्वारा कमेंट किया जाए कि किस प्रकार के मुझे और भी जो है वीडियो बनाने की ज़रूरत है, या, या किस प्रकार के टॉपिक्स पर हम लोग चर्चा पर चर्चा करें जिससे कि आप लोग बेहतर लर्निंग कर सकें। और इस इंफॉर्मेशंस को अपने दोस्त मित्रों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि वो भी इसके बारे में जान सकें। धन्यवाद।